desh ab tak news channel में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर gohana के गांव महमूदपुर से सामने आ रही है, जहां पर एक बाइक ने एक दूसरी बाइक को टक्कर मार दी, जिसमें एक 11 साल की बच्ची की जान चली जाती है और उसका छोटा भाई जो कि 9 साल का था वह भी गंभीर रूप से घायल हुआ है, जिसे PGI रोहतक जो है रेफर कर किया गया है और वह अब वहां पर उसका इलाज चल रहा है। गंभीर हालात जो है उसकी बताई गई है। और इसके बता दें कि गांव महमूदपुर में आज सुबह जो है ये दर्दनाक हादसा हुआ है, जिसमें नेहा जो कि 11 साल की थी उसकी खानपुर PGI पहुंचते पहुंचते मौत हो गई, जिसमें उसका छोटा भाई यश जो कि 9 साल का है वह भी गंभीर रूप से घायल हुआ है। उसके सर में भी काफी चोट लगी है। उनको खानपुर PGI से रोहतक PGI रेफर कर दिया गया है। देख भी सकते हैं जहां पर जो बच्चे को एम्बुलेंस के जरिए जो है रोहतक भेजने का काम जो है किया जा रहा है। और इसमें नेहा और यश की मां रीना भी जो है गंभीर रूप से घायल हुई है और एक व्यक्ति समुंदर वह भी इसमें गंभीर रूप से घायल है। रीना और समुंदर की जो है खानपुर PGI में अभी इलाज चल रहा है। और बता दें कि ये सुबह एक्सीडेंट हुआ है और ये जो चारों दो बच्चे और रीना और समुंदर जो है gohana से चले थे। शिवनगर इनका मकान है और गांव जागसी के रहने वाले हैं और गांव जागसी के लिए ये सुबह निकले थे पूजा अर्चना के लिए। और जब जो है gohana से महमूदपुर के पास पहुंचे तो वहां पर जो है एक बाइक सवार ने जो है उन्हें टक्कर मार दी, जिसमें नेहा की मौत हो गई और उसमें यश और रीना और समुद्र गंभीर रूप से घायल हैं और यश को जो है रोहतक PGI भेजा गया है, वहां पर उसका इलाज चल रहा है। पुलिस ने जो है बताया गया है कि अब पुलिस ने अज्ञात बाइक सवार के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे की जांच पड़ताल तेज कर दी गई है। और आपसे अपील जरूर रहेगी कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर व्यक्ति तक की खबर पहुंचे कि gohana के गांव महमूदपुर में एक अज्ञात बाइक ने दूसरी बाइक को टक्कर मारी, जिसमें 11 साल की एक बच्ची की दर्दनाक मौत हो गई है और इसमें उसका छोटा भाई गंभीर रूप से घायल है और PGI रोहतक में उसका इलाज चल रहा है।